हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब बढ़िया होंगे, खुश होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कक्षा 10वीं हिंदी के 30 महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न लेके आया हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में जो मैं क्वेश्चन आपको बताऊंगा ये पूरे के पूरे 30 क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके बोर्ड एग्जाम 2023 व बोर्ड एग्जाम 2022 अर्धवार्षिक परीक्षा की दृष्टि से। तो एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है दोस्तों, सारे क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। ये आप देख सकते हैं क्वेश्चन कुछ इस तरीके से हैं। तो इन सभी क्वेश्चन का दोस्तों हम आज की इस वीडियो में पूरा सॉल्यूशन करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए वीडियो तैयार करता हूं। तो चलिए दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, हिंदी के पद्य साहित्य का दूसरा काल है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों भक्ति काल। अगला देखिए, आधुनिक काल का आरंभ माना आरंभ होता है, आधुनिक काल का आरंभ होता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आधुनिक काल का जो आरंभ होता है वो संवत 1900 से स्टार्ट होता है, संवत 1900 से स्टार्ट होता है। तीसरा देखिए, छायावाद के आधार स्तंभ आधार स्तंभ कवि नहीं है, तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सूरदास। ऑप्शन नंबर दा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, प्रयोगवाद के कवि हैं, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा अज्ञेय। अज्ञेय प्रयोगवाद के एक कवि हैं। अगला देखिए दोस्तों, नई कविता के कवि हैं, तो रघुवीर सहाय आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भक्ति काल की समय सीमा ध्यान रखिएगा दोस्तों, भक्ति काल की समय सीमा है 1375 से संवत 1700 तक। ऑप्शन नंबर बा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, प्रयोगवाद का आरंभ माना जाता है सन 1943 से 1911 से 1963 से 1936 से। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1943 से। नंद नंदन का प्रयोग किसके लिए किया गया है? आप सभी जानते हैं दोस्तों, नंद नंदन कृष्ण के लिए उपयोग किया गया है या कृष्ण भगवान के लिए प्रयोग किया गया है। ठीक है, अगला देखिए, गोपियों को ज्ञान व योग की बातें लगने लगती हैं या गोपियों को ज्ञान व योग की बातें लगती हैं, तो कैसी लगती हैं आपको पता होना चाहिए, कड़वी कड़वी जैसी उनको लगती हैं। ठीक है, अगला देखिए, गोपियों ने श्री कृष्ण की तुलना की है हारिल की लकड़ी से, नीम की लकड़ी से, चंदन की लकड़ी से, तुलसी की लकड़ी से। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, हारिल की लकड़ी से। ठीक है, अगला देखिए दोस्तों, व्याधि शब्द का अर्थ है, व्याधि शब्द का अर्थ होता है दोस्तों रोग। ऑप्शन नंबर सा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बारहवें नंबर का प्रश्न देखिए, सूर्य के पद में भाषा है। आप सभी जानते हैं सूरदास के जो पदों में भाषा है वो कौन सी भाषा है? ब्रज भाषा है। तो ऑप्शन नंबर आ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, मर्यादा ना लही के माध्यम से मर्यादा मर्यादा की बात कही है, तो ये दोस्तों प्रेम संबंध की बात कही है, प्रेम संबंध ऑप्शन नंबर बा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सूरदास के गुरु थे, ध्यान रखना दोस्तों, सूरदास के गुरु कौन थे? वल्लभाचार्य। अगला देखिए, सूर्य के आराध्य हैं, तो दोस्तों ध्यान रखना जो सूरदास थे उनके आराध्य कौन है? भगवान श्री कृष्ण। कृष्ण जी के ये परम भक्त थे।
अगला देखिए, पुर इन पात का अर्थ है। पुर इन पात का अर्थ होता है दोस्तों कमल का पत्ता। ध्यान रखिएगा, कमल का पत्ता इसका आंसर हो जाएगा। कमल का फूल आपको नहीं लगाना है, नहीं तो कंफ्यूज होकर कमल का फूल लगा दें। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कमल का पत्ता। सूर्य की रचना नहीं है। देखिए, सूर सागर सूरदास की रचना है, सूर सारा वाली भी इनकी रचना है और साहित्य लहरी भी इनकी रचना है। इसका आंसर हो जाएगा विनय पत्रिका। विनय पत्रिका इनकी रचना नहीं है। अगला देखिए दोस्तों, परशुराम को व्यंग भरे उत्तर दिए। तो आप सभी जानते हैं दोस्तों, आपने रामायण देखी होगी, लक्ष्मण जी ने परशुराम जी को व्यंग भरे उत्तर दिए थे। अगला देखिए, शिव धनुष के टूटने पर क्रोधित हो उठे। कौन क्रोधित हुआ था ये भी आप जानते हैं कि परशुराम जो है क्रोधित हो उठे थे। अगला देखिए, रामचरित की, रामचरित मानस की भाषा है। रामचरित मानस की भाषा कौन सी है? अवधी भाषा है दोस्तों। कौन सी भाषा है? अवधी भाषा। राम लक्ष्मण के गुरु का नाम क्या था? राम लक्ष्मण के जो गुरु थे दोस्तों, उनका नाम आप सभी जानते हैं कौन था? विश्वामित्र उनका नाम था। राम, राम लक्ष्मण के जो गुरु थे उनका नाम विश्वामित्र था। अगला प्रश्न देखिए, सहस्त्रबाहु का वध किसने किया था? तो आप सभी जानते हैं दोस्तों, सहस्त्रबाहु का जो वध किया था भगवान परशुराम ने किया था। किसने किया था? परशुराम ने। तो आपका ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, कवि अपनी आत्मकथा को बता रहा है। तो कवि अपनी आत्म आत्मकथा को भोली बता रहा है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भोली। नेक्स्ट देखिए, थके पथिक की पंथा में अलंकार है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसमें होगा अनुप्रास अलंकार। क्या होगा दोस्तों? अनुप्रास अलंकार। आगे बढ़ते हैं, छायावाद के प्रतिनिधि कवि हैं। छायावाद के प्रतिनिधि कवि हैं दोस्तों जयशंकर प्रसाद। ध्यान रखिएगा, जयशंकर प्रसाद जो हैं छायावाद के प्रतिनिधि कवि हैं। दोस्तों हर एक क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए हर क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना है, ध्यान से देखना है। और दोस्तों एक बार और आप इन सारे क्वेश्चंस का रिवीजन जरूर कीजिए ताकि आपको ये पक्के याद हो जाएं, जिससे आपका एग्जाम में एक भी प्रश्न गलत ना हो। अगला देखिए, प्रसाद जी को कामायनी पर पारितोषक मिला। कौन सा पारितोषक मिला था प्रसाद जी को? तो ध्यान रखना दोस्तों, जो मंगला पारितोषक था, मंगला पारितोषक दिया गया था जयशंकर प्रसाद जी को उनकी रचना कामायनी पर। ठीक है, अगला देखिए, जयशंकर प्रसाद का संग्रह नहीं है। आकाशदीप, आंधी, इंद्रजाल, साय में धूप। तो इसका करेक्ट आंसर होगा साय में धूप, ये इनका संग्रह नहीं है। ठीक है, अगला देखिए, उत्साह कविता में बादल प्रतीक है। बादल किसका प्रतीक है? क्रांति का। ध्यान रखिएगा दोस्तों, क्रांति का प्रतीक है बादल। आगे बढ़ते हैं, कवि ने बादलों को किसकी कल्पना के समान पाले हुए माना है? बाल कल्पना के समान। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाल कल्पना के समान। कवि ने बादलों के लिए विशेषण प्रयोग किया है। कौन सा विश्लेषण विशेषण प्रयोग किया है? नवजीवन वाले। ध्यान रखिएगा दोस्तों, कवि ने बादलों के लिए नवजीवन वाले विशेषणों का प्रयोग किया है या विशेषण का प्रयोग किया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कवि बादलों से बरसने का आह्वान कर रहा है, किस प्रकार कर रहा है? गोल गोल घूमकर बरसने को, आकाश को घेर कर बरसने को, है ना, धीरे धीरे बरसने को और तीव्र वेग से बरसने को। करेक्ट आंसर हो जाएगा आकाश को घेर कर बरसने को। अगला देखिए, कवि ने तृप्त धरा के माध्यम से संकेत किया है जन सामान्य की पीड़ा, अधिक गर्मी, जलवायु परिवर्तन, वैश्विक तपन। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जन सामान्य की पीड़ा। ऑप्शन नंबर आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों अब देखते हैं हम इसका लास्ट क्वेश्चन। यह दंतुरित मुस्कान पाठ के लेखक हैं। इसका करेक्ट आंसर दोस्तों आपको हो जाएगा, आपका हो जाएगा नागार्जुन। क्या हो जाएगा? नागार्जुन। ठीक है, याद रखिएगा नागार्जुन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये दोस्तों यहाँ पर अपने पूरे के पूरे 33 क्वेश्चन किए हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। सारे के सारे क्वेश्चन आप देख लीजिए एक बार और इन सबका रिवीजन कर लीजिए। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिल गई होगी, आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछने वाले हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक, नए इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।